नतस बाबू जितना भी हंगामा कर लें पर सच तो यही है कि उनकी शराब बदने कानून के धज्यां खूब उराई जा रही है 25 रुपए भट्ता पाने वाले मुख्या जी 5,000 रोजा न कर रहें सिर्फ सराब पर खर्च जनता भी ऐसी है कि शरावी को बना लेती है पंचात का मुख्या मुख्या जी भी ऐसे हैं कि उन्हीं आगामी चुनाव का वीब है नहीं शराब पीना और पिला पिला कर वोट लेने की जुगार में मुख्या जी की जान पर बनाई जब शराब पाटी देकर मुख्या जी अपने घर को चले हुआ कुछ ऐसा कि साहेपुर कमाल प्रखन अंतरगत सनहा पुर्वी के मुख्या जो छीतर में शराब प्रेमी के नाम से जाने जाते हैं अक्सर शराब पीकर पंचाथ को हिलाते चलते हैं उन्होंनी रात्री 11 बजे के आसपास शराब पेकर बाइक से अपने घर को चले लेकिन ये क्या? घर पहुंचने के बजाए एक पाने से भरे गढ़े में जागो से अस्थानी लोगों के सहीयोग से उन्हें बाल-बाल बचा लिया गया खरे होने की एस्थिति में भी मुख्या बबलू जहा नहीं थे तो लोगों ने उस सरेवे पाने से निकाल कर सरक पर बैठा दिया और उनके गारे को निकालने लगे आप तस्बीरों में असपष्ट रूप से देख सकते हैं कि सनहा पूरब के मुख्या जी शराब के नसे में बेसुद सरक पर बैठे हैं और उनके जनता उनके बाई को उस बदबुदार पाने से निकाल रही है सुत्रों से मिने जानकारे के मुटाविक मुख्या जी शराब पीने के वज़़ा से पुरू में भी जेल जा चुके हैं जमानत पर बाहर आए हैं लेकिन प्यार तो आखिर प्यार है किसी को धन से प्यार होता है तो किसी को पुत्र से तो किसी को अपने समास से लेकिन इन साहब को तो शराब और कबाब से ही प्यार है जानकारे के मुताबिक मुख्या बबलु जहन ना तो बिहार सरकार की किसी कानून को मानते हैं ना ही भारत सरकार की किसी कानून को क्योंकि जनाब राजत के समर्थक बताये जाते हैं अब सवाल उरता है कि आखिर क्यों लोग ऐसे व्यक्ति को मुख्या चुनते हैं जो शराब, पीना और पिलाना ही विकास समस्ती हों। आखर सनहा पूरब के जन तक चाहती क्या है? सराबी समाज या सराब प्रेमी समाज। बीर रिपोर्ट, बीर नूज बिहार। अच्छा पूरणे समाज।